Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए समझते हैं फिजिक्स का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है लेंस सूत्र। बहुत ही सिंपल है और इसके साथ साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि आवर्धन क्या है, Magnification kya hai, कौन कौन से फार्मूला है लेंस सूत्र के बारे में। इन सभी टॉपिक को इस वीडियो में हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर भी करेंगे। ठीक है, बहुत अच्छा। अब देखिए लेंस सूत्र को जरा समझ लेते हैं। ये सूत्र आपको दिख रहा है ना, one by V minus one by U is equal to one by F. इसी सूत्र को सिंपली आप लोग बोलेंगे लेंस सूत्र। दर्पण सूत्र की तरह ही है बिल्कुल। दर्पण सूत्र में क्या था, यहाँ पर प्लस था, अब लेंस सूत्र में यहाँ पर सिर्फ माइनस आ गया है, इसीलिए दर्पण सूत्र हो गया। और ये सब तो आप लोगों को मालूम है कि v बराबर होता है प्रतिबिंब दूरी, यानी कि इमेज और लेंस के बीच की दूरी, इमेज दूरी। उसी तरह u है वस्तु दूरी, यानी कि वस्तु और लेंस के बीच की दूरी, वस्तु दूरी। फोकस दूरी, फोकस और लेंस के बीच की दूरी, लेंस के ओ बोल सकते हैं, लेंस के प्रकाशिक केंद्र के बीच की दूरी, फोकस दूरी। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन पूछेगा दो तीन तरह से घुमाकर, जिसमें आप लोग फंस जाते हैं। सबसे पहला तो सिंपल पूछेगा कि लेंस सूत्र क्या है, तो इसमें तो कोई भी आसानी से बता सकता है कि one by V minus one by U is equal to one by F, this is called lens sutra. ठीक है, लेकिन इसी क्वेश्चन को आप लोगों को एक और तरह से घुमाकर पूछता है, पूछता है कि प्रतिबिंब दूरी, वस्तु दूरी और फोकस दूरी, इन तीनों के बीच रिलेशन बताइए, संबंध बताइए। तब इसमें स्टूडेंट गड़बड़ हो जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कैसा संबंध, कैसा रिलेशन। देखिए जब भी, भी इन तीनों के बीच रिलेशन पूछेगा ना, तो भी आप लोग यही टिक लगा कर आएंगे, one by V minus one by U is equal to one by F. ठीक है, लेंस सूत्र पूछेगा तो भी यही होगा, और तीनों में संबंध पूछेगा, रिलेशन पूछेगा तब भी, भी यही होगा। उसके साथ साथ एक न्यूमेरिकल पूछ देता है, कोई कोई भी दो ठो दे देगा और एक ठो निकालने के लिए बोल देगा, या तो वी यू दे देगा एफ निकालने के लिए बोलेगा, या फिर एफ यू दे देगा वी निकालने के लिए बोलेगा, मतलब कोई एक दे देगा, कोई एक निकालने के लिए बोलेगा, दो दे देगा, तो इससे न्यूमेरिकल बनता है। ठीक है, तो लेंस सूत्र यही है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब फटाफट चलिए समझते हैं आवर्धन को, Magnification को। तब तक लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा समझ लीजिए आवर्धन को। आवर्धन को इंग्लिश में बोलते हैं Magnification, और जब आप लोग Magnification लिखेंगे तो सबसे पहले एम से स्टार्ट करेंगे, इसीलिए आवर्धन को एम से सूचित किया जाता है, स्मॉल एम से डिनोट किया जाता है। और इसका सूत्र है एच डैश, देखिए यहाँ पर छोटा सा है ना, एच डैश, एच डैश बटा एच। एक और फार्मूला होता है m is equal to V बटा ई, ये दोनों फार्मूला है। ठीक है, जहाँ पर एच डैश क्या है, एच डैश है प्रतिबिंब की ऊंचाई, यानी कि इमेज की हाइट, आपका लेंस में जो इमेज बन रहा है उसकी हाइट। और एच क्या है, बिंब की ऊंचाई, यानी कि आपकी वस्तु की ऊंचाई, वस्तु की हाइट। ठीक है, बहुत अच्छा। और ये भी आप लोगों को मालूम ही है प्रतिबिंब की दूरी, और यू है वस्तु दूरी, इसमें कोई बताने वाला है नहीं। ठीक है, अब बात आती है कि रियल में आवर्धन किसे कहते हैं, ये तो मुझे समझ ही में नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आप लोग डिफिनेशन लिख लीजिए, आराम से समझेंगे लोग। डिफिनेशन लिखिए कि प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को, प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं। या फिर एक और तरीके से आप लोग लिख सकते हैं, प्रतिबिंब दूरी और वस्तु दूरी के अनुपात को आवर्धन कहते हैं। ठीक है, ये आप लोग लिख लेंगे। अब समझिए आवर्धन किसे कहते हैं रियल में। देखिए, आवर्धन हमें बताता है कि आप जो लेंस के सामने वस्तु को रखे हैं वो वस्तु, वो वस्तु का जो इमेज बन रहा है, वो इमेज, वो प्रतिबिंब कितना गुना बड़ा बन रहा है या फिर कितना गुना छोटा बन रहा है, या फिर कितना गुना दूर बन रहा है या फिर कितना गुना नज़दीक बन रहा है। ये हमें कौन बताता है? आवर्धन बताता है। और किस तरह बताता है? इस फार्मूला से बताता है। जब भी, भी आप लोगों को मालूम करना होगा ना कि आप का जो वस्तु का इमेज बन रहा है वो इमेज कितना गुना बड़ा है या फिर कितना गुना छोटा है, तो आप किस फार्मूला का यूज़ करेंगे? आप इस फार्मूला का यूज़ करेंगे, m is equal to H dash बटा एच, इस फार्मूला का यूज़ करेंगे। और अगर आप लोगों को मालूम करना है ना कि आपका जो इमेज बन रहा है वो कितना गुना दूर बन रहा है या फिर कितना गुना नज़दीक बन रहा है, तो आप लोग इस फार्मूला का यूज़ करेंगे। ठीक है, इन दोनों फार्मूला से आप लोग मालूम कर सकते हैं कि बड़ा बन रहा है, कितना गुना बड़ा बन रहा है कि छोटा बन रहा है, दूर बन रहा है या नज़दीक बन रहा है। ठीक है, एग्जाम्पल देकर बताऊं, मान लीजिए आपकी वस्तु की जो हाइट है, जिस वस्तु का आप लेंस में इमेज बना रहे हैं उस वस्तु का हाइट है मान लीजिए दो सेंटीमीटर। ठीक है, मान लीजिए इस मार्कर का मैं किसी लेंस में इमेज बना रही हूँ, तो मेरे इस मार्कर का जो हाइट है वो दो सेंटीमीटर, एच, एच क्या है, बिंब की ऊंचाई, तो इसीलिए दो सेंटीमीटर मानने के लिए बोल रही हूँ दो सेंटीमीटर। और इसका, इस मार्कर का जो लेंस में इमेज बन रहा है उस इमेज की ऊंचाई यानी कि एच डैश मान लीजिए चार सेंटीमीटर बन रहा है। ठीक है, तो अब हम इतना ही से मालूम कर सकते हैं कि आप हम लोगों का जो इस मार्कर का इमेज बना है वो इमेज कितना गुना बड़ा बना है या फिर कितना गुना छोटा बना है। और किस फार्मूला से मालूम चलेगा? ये वाले फार्मूला से मालूम चलेगा, क्योंकि यहाँ पर एच डैश और एच है, यहाँ पर एच डैश और एच है। ठीक है, इसको फार्मूला में फिट कीजिए, m is equal to H dash बटा एच, एच डैश कितना है चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तो यहाँ पर चार भरिए। एच कितना है, यहाँ पर नीचे एच है ना, तो एच टू सेंटीमीटर, टू कटा दीजिए, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पर टू आ गया। एम इज इक्वल टू कितना आ गया टू, आवर्धन कितना आ गया दो। अब आवर्धन दो आ रहा है, इसका मतलब क्या, आवर्धन दो आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मार्कर का हमारे लेंस पर इमेज बन रहा है वो इमेज हमारे इस जो मार्कर की जितनी ऊंचाई थी उससे दुगना इमेज की ऊंचाई है। समझ में आ रहा है? इस मार्कर का जो इमेज बन रहा है लेंस पर, उस मार उस इमेज की दुगनी ऊंचाई है किससे? इस मार्कर से। ठीक है, अगर यहाँ पर m is equal to three आता है यानी कि तीन गुनी ऊंचाई है, फोर आता है यानी कि चौगुनी, पाँच गुना, छः गुना, सात गुना, जितना भी आएगा उतना गुना ऊंचाई है। अगर आधा आता तो आधा गुना है। ठीक, क्लियर हुआ। या फिर हम ये भी मालूम चले सकता है कि आपका जो इमेज बन रहा है वो कितना गुना दूर या नज़दीक बन रहा है, वो इस फार्मूला से कैसे, इसको भी एक एग्जांपल लेकर समझ लेते हैं। V is equal to, मान लीजिए आप वस्तु को, इस मार्कर को लेंस के ऊपर इमेज बनाने के लिए कुछ दूरी पर तो रखेंगे ना, तो मान लीजिए वस्तु दूरी जो है वो 25 सेंटीमीटर है और आपका जो इमेज बन रहा है वो 50 सेंटीमीटर है। अब इससे हम लोग मालूम कर सकते हैं कि इमेज जो बना है वो कितना गुना दूर या नज़दीक बना है। तो अब ये फार्मूला का यूज़ होगा ना, क्योंकि इसमें v और u है। तो v कितना है? V है 50 सेंटीमीटर, भर दीजिए। U कितना है? 25 सेंटीमीटर, कटाइए इसको, 25 टू ज़ा फिफ्टी, टू आ गया, m is equal to कितना आ गया? टू, यानी कि आवर्धन कितना आया? दो। और ये दो हमें ये बताता है कि जितना दूरी पर आपका वस्तु रखा था उससे दुगनी दूरी पर आपका इमेज बना है। समझ में आ रहा है? M is equal to two क्या बता रहा है? जितना दूरी पर आपका वस्तु रखा था उससे दुगनी दूरी पर आपका इमेज बना है। अगर यहाँ पर तीन आता तो तिगनी दूरी पर बनता, चार आता तो चौगुनी दूरी पर बनता, पाँच आता तो पाँच गुनी दूरी पर। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर एक और चीज़ आता है, m का मान अगर प्लस में आए, हम लोग इससे ये भी मालूम चल, लगा सकते हैं, हम इससे मालूम चल सकता है कि मैग्नीफिकेशन आवर्धन से कि वस्तु का जो इमेज बन रहा है वो आभासी है कि वास्तविक है, उल्टा बन रहा है कि सीधा, इस ये भी मालूम लगा सकते हैं। कैसे? अगर m का मान जो है ना वो प्लस में आता है, इसका मतलब समझिए कि आपका जो इमेज बन रहा है ना वो आभासी है और सीधा है, आभासी है और क्या है, सीधा है। और अगर आपका m का मान माइनस में आ रहा है, माइनस में, तो इसका मतलब आपका जो जो इमेज बन रहा है वो है वास्तविक और क्या है, वास्तविक और उल्टा है। ठीक, यानी कि m का मान अगर प्लस में आएगा तो वो वर्चुअल होगा और सीधा बनेगा इमेज, और m का मान अगर माइनस में आएगा तो वो रियल इमेज बनेगा और उल्टा बनेगा। कैसे? मान लीजिए यहाँ पर m is equal to two आया ना, तो m is equal to two यहाँ पर कुछ भी नहीं है, मतलब प्लस है। इससे क्या मालूम चल रहा है? इससे मालूम ये चल रहा है कि आपका जो इमेज है प्लस आता है इसका मतलब आभासी और सीधा, मतलब इससे मालूम ये चल रहा है कि आपका जो इमेज है वो वर्चुअल है और सीधा बना है। अगर यहाँ पर m is equal to minus two आता, यहाँ पर माइनस आ गया ना, तो अगर माइनस आता इसका मतलब ये होता कि आपका जो इमेज बना है वो रियल है, वास्तविक है और उल्टा है। ठीक है, तो हम लोग इससे ये भी मालूम लगा सकते हैं कि आवर्धन से कि प्रतिबिंब जो बना है वो रियल है कि वर्चुअल है। ठीक, क्लियर है? लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। और जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा लेंस की क्षमता, पावर ऑफ लेंस। बहुत ही छोटा सा है, अच्छा से समझा दूंगी नेक्स्ट वीडियो में, और उसके बाद आप लोगों का ये जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट चैप्टर है ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।